Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Com 1st semester में है उनका जो पेपर का नाम हो जाएगा business organisation. याद रखना ये 2022 में आने वाले क्वेश्चन है, समझ रहे हैं ना, 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात कर रहा हूं और ये आपकी यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी कर लीजिए और साथ ही साथ Bcom बाई Paper Hacker को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा जो मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ। ओके, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। आप इसकी पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर डाउनलोड कर लीजिए। नोट्स का आप ऑब्जेक्टिव बाई नोट्स भी उसमें दे रखे हैं और एमसीक्यू जो होते हैं, ऑब्जेक्टिव को एमसीक्यू बोलते हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन बोला जाता है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही साथ उसमें हमने जो रिटन एग्जाम होगा उसका भी हमने पीडीएफ दे रखा है। मतलब कि आपको कुछ भी बाहर नहीं पढ़ना है, मतलब और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो हम क्वेश्चन दे रहे हैं इनके क्वेश्चनों के आंसर दे रखे हैं बड़े सिंपल तरीके से, मतलब शॉर्ट में है, आपको हिंदी में वो नोट्स मिल जाएगा, ठीक है, बड़े आराम से आप तैयारी कर लीजिए। और मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि 85% प्लस वहां से आ जाएगा, मतलब कुछ भी बाहर नहीं पढ़ना है। नोट्स को डाउनलोड कर लो, अभी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन पर यदि आपके पास नोट्स बुक गैस पेपर है, ले आए हो तो कोई जरूरत नहीं है लेने की, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ शॉर्ट मिल जाएगा, कोई इशू नहीं है। अब आपको क्या करना है, जो business organisation जो पेपर है आपका, इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है एग्जाम 2022 में, क्या क्या पढ़ के जाना है, जो आपका एग्जाम होने वाला है हाल ही में, तो क्या क्या पढ़ोगे। पहला क्वेश्चन पे आप अपने बुक में नोट्स में जो भी गैस पेपर लगा रहे हैं, जैसे पढ़ रहे हैं, उस पर टिक लगा लेना। पहला क्वेश्चन है व्यवसाय का अर्थ क्या होता है, मतलब व्यवसाय क्या है, व्यवसाय के प्रकार क्या है, वो हम देखेंगे, ठीक है। व्यवसाय का अर्थ क्या होता है, व्यवसाय मतलब बिजनेस के अर्थ क्या हो, बिजनेस किसे कहते हैं और बिजनेस के प्रकार कितने हैं वो देखेंगे। बिजनेस की विशेषता क्या होती है, महत्व क्या होता है, बिजनेस का विकास की अवस्था, मतलब कौन कौन से स्टेज में विकास हम कर सकते हैं बिजनेस का, वो हम देखेंगे। साथ ही साथ यहाँ कह रहा है व्यावसायिक संगठन के महत्व क्या होते हैं, व्यावसायिक संगठन जानते हो, बिजनेस का जो संगठन होता है उसके बारे में। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। देखो मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, 18 से 20 क्वेश्चन याद करके आप 85% लाने वाले हैं, मतलब कि आपको कोई फेल करने वाला नहीं है, इतना मैं आपसे कह सकता हूँ, लिख के ले लेना, सच बता रहा हूँ, आपको फेल करने वाला नहीं है। Paper Hacker खुद बोल रहा है। एग्जाम से पहले मैं आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, और जो एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं वो सारे मैंने करा रखे, एमसीक्यू क्वेश्चन जो है वो सारे क्वेश्चन मैंने करा रखे हैं, वीडियो देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, बिल्कुल लास्ट में जाइए, वहां आपको एमसीक्यू क्वेश्चन को मिल जाएंगे, ठीक है। या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, या फिर Bcom बाई Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लो, वहां भी आपको वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चनों की, जाके भी सब्सक्राइब करो। यहां देखो क्या बोला गया, एक नवीन व्यावसायिक इकाई की व्यवस्था स्थापना कैसे हुई, मतलब एक नई जो व्यवसाय हम खोलेंगे तो उसकी स्थापना किस प्रकार से करेंगे, उनमें कौन कौन सी समस्या आ सकती है यदि नई एक बिजनेस खोलने वाले हैं, और उनके प्रारूपों का वर्णन करना है, उनके प्रारूपों को हमें देखना है, ठीक है। उसके बाद में है एकांकी, कह सकते हैं एकांकी, कह सकते हैं एकांकी व्यापार क्या होता है, उनके गुण दोषों के बारे में। मतलब एकांकी व्यापार ये होता है कि जैसे कि मैं खुद मालिक हूं, मैं खुद ऑनर हूं, ठीक है, ऑनर कौन हूं, मैं हूं। अब ऑनर, ऑनर जब मैं हूं, आप लगा सकते हो जब ऑनर मैं हूं तो और क्या करेगा भाई, और किसी को रखूंगा नहीं मैं। तो एकांकी बिजनेस में कहलाता है जो बंदा खुद करता है और खुद देखता है उसको कैसे करना है, वो एकांकी बिजनेस कहलाता है, व्यापार कहलाता है। उसके गुण दोष और उनकी विशेषता के बारे में देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साझेदारी, साझेदारी का अर्थ क्या होता है। साझेदारी जानते हो, हमने दो पार्टनर रख लिए, दो पार्टनर से स्टार्ट हो सकते हैं और बीस पार्टनर तक रख सकते हैं, वो साझेदारी के अंतर्गत आएगा, ठीक है। लक्षण, उनकी विशेषता और आवश्यक तत्वों के बारे में, गुण दोष और उनके प्रकारों के बारे में हम देख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंपनी का अर्थ क्या होता है। कंपनी का अर्थ तत्व, उनके आवश्यक तत्व कौन कौन से वो देखेंगे, उनके प्रकार। और देखो एक निजी कंपनी, सहकारी कंपनी, सरकारी कंपनी, ऐसी कंपनियां होती है, उन कंपनियों के बारे में याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है सहकारी संगठन का अर्थ क्या होता है, उनके लक्षण, उनके लाभों के बारे में देखना है, मतलब सहकारी संगठन कैसे कैसे ये हमें देखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोला गया है, इसको देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है षड्यंत्र स्थायीकरण का अर्थ और प्रभावित करने वाले तत्व, उनके घटक, उनके लाभ, लाभ और उनके आ, कह सकते हैं महत्वों के बारे में हमें देख लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है वेबर। देखो वेबर के उद्योगों के आ, जो कह सकते हैं जो स्थान निर्धारण सिद्धांत होते हैं, वेबर के उद्योगों के जो स्थान निर्धारण सिद्धांत होते हैं उनके बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है षड्यंत्र। देखो षड्यंत्र अभिन्यास क्या है, उनके लाभ दूर प्रभावित करने वाले तत्व और स्थान निर्धारण क्या होता है, आपको देखना है इसकी षड्यंत्र स्थान निर्धारण क्या है। मोस्ट इंपोर्टेंट है एग्जाम 2020 में, यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा, छप रहे हैं पेपर में, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यावसायिक इकाइयों से आप क्या समझते हैं, प्रवाहित तत्व क्या है। मैं गारंटी ले सकता हूं कि आपको Paper Hacker दो लाख सब्सक्राइबर है, आप खुद देख सकते हो कि मैंने कि हाँ यार लोग भरोसा करते हैं हम पे और उस भरोसे को हम पूरा करते हैं, समझ रहे हो ना मेरी बात को। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ संयोजन से आप क्या समझते हैं, कारण उनके लाभों के बारे में। क्षैतिज संयोजन क्या होता है, देखो संयोजन की परिभाषा देख लेना, उनके कारण क्या है। उसके बाद में तीन चार प्रकार के संयोजन होते हैं, जैसे क्षैतिज संयोजन होता है, लंबवत संयोजन होता है, वृत्तीय चक्रीय संयोजन होता है, उसके बारे में याद कर लेना है। व्यावसायिक संयोजन क्या होता है, व्यावसायिक संयोजन की परिभाषा देख लेना। विवेकीकरण क्या होता है, विवेकीकरण के लाभ और क्या होते हैं, विवेकीकरण क्या है उसके लाभों के बारे में याद कर लेना, ठीक है। वाणिज्य और उद्योग में अंतर मोस्ट इंपोर्टेंट है। व्यापार और पेशा में अंतर मोस्ट इंपोर्टेंट है। व्यापार किसे कहते हैं, पेशा किसे कहते हैं, वाणिज्य किसे कहते हैं, उद्योग क्या होता है, ये हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यवसाय, व्यवसाय में परिवर्तन। देखो व्यवसाय में परिवर्तन के असर क्या होते हैं, व्यवसाय के परिवर्तन की अवस्थाएं कौन कौन सी है, कारण के प्रकारों के बारे में देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय सिद्धांत के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। रेखा उत्पादन कह सकते हैं अभिन्यास क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। विवेकीकरण एवं राष्ट्रीयकरण में अंतर क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट। ये थे 2022 में आने वाले, मतलब कि 2022 के एग्जाम में छपने वाले पे। बेटा ये छप रहा है, याद रखना, ठीक है। ये छपने वाले क्या है, क्वेश्चन है, छपने वाले प्रश्न है बेटा, ये पेपर में छप रहे हैं, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, मैं आपसे वादा कर सकता हूँ, ये सूरज राज आपसे खुद कह रहा है, ठीक है। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है। कोई भी दिक्कत आती है तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you for watching this video, bye bye.